हेलो फ्रेंड स्वाबत करती हूँ अपने चैनल रेनू प्यूटी बालर में आज हम इनके बालों में पार्टी हेर स्टाइल बनाएंगे तो सबसे पहले मैंने बालों में ब्लो ड्रायर किया है ब्लो ड्रायर करने के बाद मैंने बालों में क्रिम्पिंग करी है क्रिम्पिंग बनते हैं तो मैंने सारे बालों यह देखे क्रिम्पिंग कर ली है, और हमने year to year बालों को निकाल लिया है, पार्टीशन कर लिया है, और अब हम puff बनाने के लिए ये देखे इस तरीके से बाल निकाले हैं हमने इसका हम puff बनाएंगे और puff किस असान तरीके से बना सकते हैं ये देखे इस तरीके से हमने गोलाई में यानि कि C में हमने puff बनाने के लिए बाल निकाले हैं और इसको हम टक कर देंगे और यह हमने एक लिप लगा दिया है और अब जो यह हमारे पीछे के बाल बने हैं अब इन में हम इस तरीके से कॉम करके और इसमें हम रबर लगा देंगे यह जुड़ा हम नैक पर बनाएंगे यह जब भी आप रबर लगाएं तो आप बलेक कलर की रबर लें और हमेशा दो रबर लें यह मैंने दो रबर ली है और इस तरीके से हम नैक पर पोनी बना देंगे और यह हमने रबर लगा दी है और इसको हम टाइट कर देंगे यह देखे इस तरीके से हमने रबर लगा के छोड़ दिया है अब उसके बाद हमने जो बालों को टक किया था उसका हम पफ बनाएंगे पफ आप किस तरीके से असान तरीके से बना सकते हैं तो ये देखिए अब हम क्या करेंगे सबसे पहले हम ये थोड़े से पीछे से पफ के लिए बाल लेंगे और बाकी बालों को टक कर देंगे और यह हमारी गाइड लाइन है इसी के नुशार हम पफ बनाएंगे और बालों को सीधा लेकर खाली रूट रूट में इस तरीके से हम बालों में बैक कॉमिंग करेंगे फिर हम थोड़े से बाल निकालेंगे थोड़े थोड़े से बाल निकाल कर उसमें हम यह देखें नीचे नीचे रूट पर इस तरीके से लाइट लाइट हातों से बैक कॉमिंग करेंगे आप इसमें इस्प्रे डालना चाहते हैं तो इस्प्रे भी डाल सकते हैं इस तरीके से हम थोड़े थोड़े से बाल लेकर के बालों को सीधा करेंगे या सामने की तरफ हलका सा ले जाएंगे फोरेट की तरफ और बैक कॉमिंग करेंगे और इस तरीके से हमारा पभ बनेगा और अब हम सारे बालों को एकठा कर लेंगे और इसको फिनिशिंग लुक देते हुए अब इस तरीके से हम जो हमने बैक कॉमिंग करी थी अंदर की तरफ सैट कर देंगे जिससे की हमारा जो पफ है वो ही लेगा नहीं और अच्छी तरीके से कॉम करके और हम इस तरीके से टाइट पकड़ लेंगे और जितना भी आपको हाइट पेपफ बनाना है तो आप बना सकते हैं और इस तरीके से टाइट हाँ से पकड़ लेंगे और इस तरीके से दो बोब पीन हम इस साइड लगाएंगे और दो पीन, दो बोब पीन हम दूसरी साइट लगाएंगे, इससे जो हमारा पफ है वो हिलेगा नहीं और इसी तरीके से हम दूसरी साइट में भी दो बोब पीन लगा देंगे अब देखे यह हमारा पफ बन गया है और अभी आप अगर इसको प्लेन पफ ऐसी रखना चाते हैं तो ऐसे भी रख सकते हैं और अगर इसमें लाइन क्रियेट करनी है तो हमने यह बीच में सेंटर में बिलकुल पफ के यह देखे इदर पीछे की साइट हमने जूड़ा पिन लगा दिया है और आप फिंगर से भी इस तरीके से लाइन क्रियेट कर सकते हैं थोड़े थोड़े से बाल फिंगर से उठाकर इस तरीके से लाइने बना सकते हैं और या आप चाहें तो इसके अंदर हलका सा स्प्रे डाल कर और इसके अंदर हम यू पिन या जुड़ा पिन से लाइनों को सैट कर सकते हैं और यूपिन लगाकर हलका सा स्प्रे डाल देंगे तो वो उससे सैट हो जाती है पिने क्योंकि आज कल जो हैरिस्टैल होगारा बन रहे हैं उसमें लाइने बगारा बनानी पड़ती हैं अब देखिए इस तरीके से हम हलका सा बिलकुल यूपिन की मदद से हलका सा इसको हॉल्ड कर देंगे और इस तरीके से हम यूपिन लगाते जाएंगे और इस पे हलका सा स्प्रे डालते जाएंगे इस प्रे जो मैंने लिया है वो मेरा टाफ्ट का है टाफ्ट का हमारा 5-6 नंबर हॉल्डिंग के लिए होता है इससे हमारा ये जो लाइन वगेर हम बना रहे हैं इसकी होल्डिंग पावर अच्छी है तो ये हमारा इससे काफी अच्छी तरीके से लाइन किरेट हो जाती है अब हमने देखिए पीछे भी जो हमने यूपिन लगाई थी पहले अब हमने वो अटाकर सिंपल बोपिन लगा दी है और जो हमने पोनी बनाई हुई थी तो उसका हमने रबड खोल कर जो हमारे पफ के बाल है वो भी हमने इसके अंदर मिला कर और ये हमने अब सारे बालों की पोनी बना दी है अभी हमने डोनट लिया है डोनट को किस तरीके से खोल डोनट में एक बारिक तार से ब्लैक बारिक तार होती है प्लास्टिक की तार होती है तो उसमें ये सिलाई हो रखी होती है तो उसको हम सीजर से कट कर देते हैं और जितना भी आपको लंबा ये देखे इस तरीके से आपको डोनट चाहिए काम पुफ बनाएंगे। अगRP आपको थोड़ा सा और मोटा जूड़ा बनाना ना है, तो आप ओर भी लगा सकते हैं। दोनट भी लगा सकते हैं, इस तरीके से करके, मैंने दोनट में से कात लिया है। और अब हम इसको साइट पिनों की मदद से हमें ये डोनट को अच्छी तरीके से सेट करना है क्योंकि ये हमारा बेस है और इसी के अपर ही हमारा जुड़ा बनेगा तो इस तरीके से हमने कम से कम चार-पांच पिने हमने चारो साइड में लगा दी हैं अब ये देखिए अब हम ये जुड़ा बनाएंगे तो इसके लिए हमने बालो को दो भागों में डिवाइड कर लिया है आदा हमने राइट साइड और आदा हमने ये देखिए लाफ साइड हमने बालो को कर दिया है अब हम इन में से थोड़े से बाल ले करके इस तरीके से हम क्रोस करते जाएंगे बालो को और फिंगर टिप से हम इस तरीके से बालो को खीचेंगे इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इस तरीके से हम बालो को खीच लेंगे यह देखिए इस तरीके से हम बनाते जाएंगे और बालो को इस तरीके से फिंगर टिप से हम बालो को इस तरीक और अब हम यह बाल ले करके और इस तरीके से हम एक साइड से हम दूसरी साइड ले जाएंगे और एक बार हम इस वाली साइड से बनाएंगे और एक बार हम दूसरी साइड से हम इस साइड को लाएंगे और बीच में हम जो हमारी यूपीन है उससे हम इस तरीके से इसको हम होल्ड कर देंगे यह देखें इस तरीके से हम होल्ड कर देंगे और हलका सा स्प्रे डालेंगे यह देखें यह हमारा 6 नंबर का है आप नोवा का भी ले सकते हैं नोवा का भी हमारा अच्छा हेर इस पर है और इस तरीके से हम बालों को फिंगर से सैट करेंगे अब हमारे देखिए कई बार काफी लोगों के लंबे बाल होते हैं तो वह आप उस साइड ले जाकर फिर आप इस तरीके से फोल्ड करते हुए बालों को आप इस साइड भी ला सकते हैं अब जैसे हमारे छोटे बाल बच्चे हैं तो अब हम दूसरी साइड जो हमने पोनी के बाल लिये थे उसको भी हम इसके अंदर ही मिला लेंगे थोड़े बाल उस वाले साइड में से लेंगे हम दूसरी साइड में से और इसको भी हम इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे य हमने थोड़े बाल लिया है इसमें से और इस तरीके से varsay करते जाएंगे इसको में 시간이 किरेंगे तरने किते हैं और फिर हां दूसरी साइड में ले जाएंगे और इस तरीके से मार को बालो को बीच में बीच को ठेंगे हम इसके पीनें करें करें कॉ में कि Pastor यह सब्सक्राइब की में बीच में अब इसके पीनों से होल्ड करें cela फिर हम इसमें और फिर हम यह जो हमारे बाल बचे हैं फिर हम थोड़े से बाल उठाएंगे और इन बालों के साथ मिलाते हुए और इस तरीके से फिंगर से हम बालों को खीचेंगे और पूरे बालों में हम इसी तरीके से करते जाएंगे और इसको हम दूसरी साइड में ले जाकर इस तरीके से हम यूपिन की मदद से इसको हम सैट कर देंगे और इसी तरीके से हम पूरा जुड़ा इसी तरीके से बनाएंगे हम एक साइड से दूसी साइड और दूसी साइड से और एक एक लाइन करते हुए उस पर डालते जाएंगे अब यह देखिए हमारा लास्ट का जो बचा है उसको भी हम इसी तरीके से फोल्ड करेंगे और नीचे तक सैट कर देंगे क्यूंकि यह जूड़ा हम नैट पर बना र कर देंगे हम अब हम फ्रेंट से मिल इनका लुक थो बना रहे हैं यह देखिए हमने फ्रेंट से हमने साइड पार्टिशन किया हैं हमने और इस तरीके difटे है जो हमने naier to iyer गाल लिये थे उसको एक साइड से थोड़े बनां बड़ा करके और इस तरह के से हरका साफ और करके और इस तरीके से में इस तरीके से से और इस्ट कर देंगे और उसके बार साइड पिन की मदद से बॉब पिन की मदद से सैट कर देंगे या आपको जितनी भी इसको लाइन बनानी है उतनी बना सकते हैं इसको भी हम रुलका सा फोल्ड करके और फिंगर से हम इस तरह के से लाइने बनाएंगे इसमें आप यू पिन लगाना चाहते हैं तो यू पिन भी लगा सकते हैं और इसको अब हमने पिन से सैट कर दिया है अब जो ये हमारे बाल बच्चे हैं तो इसको भी हम इस तरही के से फोल्ड करते हुए और इसके अंदर हम अटैच कर देंगे जूड़े के अंदर इंगे एस तरिके से युपिल से हॉल्ट कर देंगे अब हमारा जूड़ा बन गया है अब हमारे जे दुसरे साइट के बाल बचे थे इसको भी हम हम फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करते हुए या आप इसकी जुड़े के उपर इसको लगा सकते हैं या इस तरी की से कोई flower बना सकते हैं और यह देखे यह हमने अल्कक सा flower बना दिया है इसमें हम यह देखे इन वेजुल भी नहीं जो आती है वो हम इसके अंदर लगा देंगे और यह हमारा देखिया आप जुड़ा बनके तयार हो गया है और अब हमने जो यह यूपिन लगाई हुई थी हम सारी यूपिन निकाल लेंगे और हमने सारी यूपिन निकाल ली है और कोई एक दो पिने से हम इसको सैट कर देंगे यूपिन जो हमें दिखाई ना दे और जो इन्वीजिवल पिने जो होती है वो हम इसके अंदर लगा देंगे क्योंकि आजकल जूड़े वगएरा इस तरीके के बनते हैं जिसमें हमें पिने वगएरा नजर नहीं आती है और वो advanced hair style बोले जाते हैं आजकल advanced hair style का fashion है तो हम इस तरीके से बना रहे हैं और मैंने बहुत यह असान तरीके से आपको यह हेर स्टैल बनाना सिखाया है उसके बाद आप इसमें बीच बीच में कुछ हेर एसेस बगर लगा सकते हैं आप देख सकते हैं यह साइड में भी लगा सकते हैं यह हमारा जुड़ा बन के तयार हो गया है और अगर आपको इस तरीके के हेर स्टैल पसंद आते हैं त प्लीज आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और चैनल को लाइप और सब्सक्राइब जरू करें